2024 में होने वाली लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के लिए सबसे बड़ी जो मुसीबत है वो ये है कि जो 28 घटक दल है उनको इकट्ठा रखना। अगर प्रधानमंत्री narendra modi के विजय रथ को रोकना है तो कहीं ना कहीं जितने भी लोकसभा सीट्स में ये गठबंधन उम्मीदवार घोषित करेंगे उनको कुछ ऐसे उम्मीदवार को चुनना पड़ेगा जो कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री narendra modi के उस इमेज को और उस इमेज के खिलाफ लड़ पाए। इसी बीच अगर हम बात करें तो mamata banerjee ने एक झटका देते हुए ये कहा है कि बंगाल में वो किसी भी अन्य पार्टी के साथ गठबंधन नहीं करेंगे। india alliance पूरे इंडिया में तो BJP के साथ लड़ेगी, लेकिन अगर बंगाल की बात करें तो नॉर्थ 24 परगना के चाकला में रैली करते हुए mamata banerjee ने ये कहा है कि बंगाल में वो अकेले BJP के साथ चुनाव लड़ेंगे। इसी बीच कांग्रेस की तरफ से एक समिति का भी गठन किया गया है, जिस समिति ने मुकुल वासनिक की अगुवाई में भूपेश बघेल, अशोक गहलोत, मोहन प्रकाश और सलमान खुर्शीद जो और भी पार्टीज हैं उनसे बातचीत करके Seat Sharing के बारे में डिस्कशन करेंगे। जनवरी में ये मीटिंग अन्य पार्टीज के साथ की जाएगी। पिछले इंडिया ब्लॉक अलायंस के मीटिंग में ये बात रखी गई थी कि जल्द से जल्द Seat Sharing और Seat Sharing किन के साथ होगी, कितने सीट्स में होंगी, कहाँ कहाँ कौन सी पार्टी एक साथ चुनाव लड़ेंगे, ये डिसाइड किया जाए ताकि जो 2024 का पोल ब्यूगल है वो जल्द से जल्द जो गठबंधन है वो शुरू कर सके। वीडियो जर्नलिस्ट आलोक दास के साथ श्रेया चैटर्जी, आज तक।